इस वीडियो में हम बात करेंगे लाए का हिंदी में अर्थ। लाए का पास्ट ऑफ स्पीच कितना है तो थ्री होता है, यानी तीन होता है। और यहाँ पे देख सकते हो एडजेक्टिव, दूसरा है नाउन और तीसरा है वर्ब। सबसे पहले देखेंगे लाए का एडजेक्टिव वाले सेक्शन में इसका हिंदी क्या है, तो देख सकते हो सामान्य जन संबंधी और गृहस्थ संबंधी। ये हो गया लाए का एडजेक्टिव फॉर्म का हिंदी। अब देखेंगे नाउन वाले सेक्शन में, तो इसका हिंदी है परत, अस्तर, कतार, शर्त, दाव और गीत। दूसरा है यहाँ पे तीसरा, सॉरी तीसरा है वर्ब, यानी क्रिया वाले में देखते हैं इसका नाउन, सॉरी हिंदी क्या है, तो यहाँ पे देख सकते हो रखना, पसारना, पेश करना। ठीक है, तो ये रहा टोटल लाए का तीनों ही पास्ट ऑफ स्पीच में हिंदी हिंदी क्लियर मैं करा दिया। I hope आपको समझ में आ गया होगा। नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। Thank you for watching this video.